हेलो बच्चों, क्या हालचाल? This is OP Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours, that is Mathematicia by OP Gupta. So I welcome you all to a brand new session of multiple choice question series in which we are doing MCQs of every chapter of class 11. तो आज का टॉपिक क्या है, चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं बच्चों, आज हम Trigonometric Functions के ऊपर टेस्ट नंबर 5 डिस्कस करने वाले हैं। इस टेस्ट का गूगल फॉर्म लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मोर ओवर अभी तक हम लोगों ने चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 के टोटल 4 टेस्ट कंडक्ट कर लिए हैं आप लोगों के लिए। अगर वो टेस्ट भी आप देखना चाहें, don't worry, playlist का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ें और इस प्यारे से क्वेश्चन का जवाब दीजिए जरा मुझे। तो बताइए, चैनल को सब्सक्राइब तो कर लिया है ना? चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप लोग कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए। ठीक है बच्चों, अब फाइनली आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और ये रहा जी आपका पहला क्वेश्चन। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बच्चों, this test is based on trigonometric functions of class 11th। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन जैसा कि आपके सामने आप लोग देख पा रहे होंगे, क्या बोला हुआ है, if sin x equal to 1/3 and x lies in the second quadrant, तो आपको cos x की वैल्यू बतानी है। देखो सिंपल सी बात है, जो फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज करेंगे वो फॉर्मूला देखो ये वाला होगा, यानी 10th में जो आपने पढ़ा हुआ है। अब इस फॉर्मूले की हेल्प से अगर मैं cos square x की वैल्यू निकालूंगा वो देखो इस तरीके से आएगी, और cos x की वैल्यू निकालोगे ना, देखो यहां से स्क्वायर को हटाओगे तो प्लस माइनस अंडर रूट में देखो ऐसे हो जाएगा। लेकिन क्या है ना कि यहां पर angle x lies in the second quadrant, और सेकंड क्वाड्रेंट में cos x कैसा होता है बच्चों, तो नेगेटिव होता है। तो बस यहां पर लिखो cos x equal to -1 minus sin square x। अब sin square x यानी sin x की वैल्यू यहां देखो 1/3 है, ये ऐसे स्क्वायर कर दो। और यहाँ पर अगर आप चाहो तो साइड में मैं बता देता हूं आप लोगों के रेफरेंस के लिए कि सेकंड क्वाड्रेंट में एंगल x belong कर रहा है, इसलिए हमने cos x को नेगेटिव करना ही पड़ेगा। यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे, है ना, पहले 1/3 का होल स्क्वायर यानी 1/9 लिख दिया हमने। अब एलसीएम ले लो तो 8/9 आएगा, ये रहा नेगेटिव साइन बाहर ऑलरेडी, तो that will be -2√2 upon में 3, -2√2 अपॉन में 3 कहाँ पर है बच्चों, इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन 1 तो नहीं होगा, ऑप्शन 2 को चेक करिए, यानी option 2 of question number 1 will be correct, यानी यहां पर सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा बच्चों। ठीक है, अब आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। तो ये रहा जी क्वेश्चन 2 आपके सामने आ चुका है बच्चों। यहां पर आपसे ना cos pi upon 12 की वैल्यू पूछी गई है। देखो cos pi upon 12 को हम लोग क्या ऐसे लिख सकते हैं जैसे मैं लिखने वाला हूं, ध्यान से देखना, pi upon 3 minus pi upon 4। एक बार चेक करिए, अगर आप ब्रैकेट में एलसीएम लेंगे 4 पाई माइनस 3 पाई अपॉन 12, समझे, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। तो यहां से अगर हम cos a minus b का फॉर्मूला अप्लाई करें तो that formula is cos a into cos b, यहां माइनस है तो प्लस करिए, फिर आएगा sin a into sin b। ठीक है ना बच्चों, अब इनकी वैल्यूज तो आपको पता ही होंगी। cos pi by 3 का मतलब 1/2, cos pi by 4 का मतलब 1/√2, समझे। और यहाँ पर ये √3/2 sin pi by 3 की जगह पे और sin pi by 4 की जगह 1/√2। ठीक है बच्चों, डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम रहेगा, एलसीएम लेने वाला हूं मैं, और ये लो जी 1 प्लस √3 अपॉन 2 √2, ये आपका आंसर आ गया। अब जरा चेक कर लेते हैं कहां पर ऐसा दिया हुआ है, तो कहीं पर भी ऐसा नहीं दिख रहा मुझे, तो इसका मतलब फर्दर सिंप्लीफाई करना पड़ेगा मुझे। ये देखो यहाँ पर अगर मैं √2 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो न्यूमरेटर में बनेगा √2 प्लस √6 और डिनोमिनेटर में 2 इंटू 2, क्योंकि अंडर रूट 2 और अंडर रूट 2 मिलकर क्या बनाएंगे बच्चों, ये दोनों मिलकर एक 2 बना देंगे, समझे। तो 2 इंटू 2 यानी 4 हो जाएगा। तो ऐसा कहां पर दिख रहा है बच्चों आपको, तो ऐसा तो मुझे √3 प्लस √2 अपॉन 4 नहीं, √6 प्लस √2 अपॉन 4, यानी इस वाले ऑप्शन में चेक करो, ऑप्शन 2 में चेक करो, मुझे बिल्कुल ऐसा ही दिख रहा है। बात समझ आ रही है? तो चलिए यहां पर आप फिर से लिख दो ऑप्शन 2, यानी क्वेश्चन नंबर 2 का भी ऑप्शन 2 सही हो गया। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। ये रहा जी क्वेश्चन 3 आपके सामने। अब क्वेश्चन 3 में आपसे ना टेंजेंट ऑफ पाई अपॉन 8 की वैल्यू पूछी गई है। सुनना ध्यान से, टेन थीटा, अगर ये थीटा मैं मान लूं, बोलने के लिए क्या जाता है मेरा, है ना, टेन थीटा को क्या हम sine theta upon cos theta लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्या प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब यहां पर आप एक काम करिए, यहां पर क्या काम करना है आपको, cos pi upon 8 से ऊपर मल्टीप्लाई करो और साथ में 2 से भी मल्टीप्लाई करो, और जब ऐसा करोगे तो डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो डिवाइड मैंने 2 से कर दिया, cos pi upon 8 से डिवाइड करूंगा तो नीचे पहले से ही cos pi upon 8 होने की वजह से ये देखो ऐसे बन जाएगा। अब न्यूमरेटर में एक फॉर्मूला है ना, कौन सा, sin 2a का फॉर्मूला, यानी 2 sin a into cos a। ठीक है, अच्छा 2 cos square a इसका भी तो फॉर्मूला होता है, 1 plus cos 2a। अब इन दोनों फॉर्मूलों को ध्यान रखना और यहाँ पर देखते रहना। एंगल का मतलब यहाँ पाई अपॉन 8 है बच्चों, ठीक है। तो साइन एंगल का डबल, देखो यहाँ पर पहले फॉर्मूले में चेक करिए, यहाँ पर RHS में एंगल ए है तो यहाँ 2a हो गया, तो यहाँ पर RHS से ये न्यूमरेटर वाला कंपेयर होगा, तो इस वजह से यहाँ न्यूमरेटर में जो भी एंगल दिख रहा है ना साइन का या कॉस का, उस एंगल का डबल हो जाएगा। तो पाई अपॉन 8 का डबल करोगे तो क्या आएगा बच्चों, पाई अपॉन 8 का डबल करोगे तो पाई अपॉन 4 आएगा। बात समझ आ रही है सभी को, ठीक है। तो बस यहाँ पर हम लोग क्या लिखने वाले हैं, हम लोग यहाँ पर लिखने वाले हैं पाई अपॉन 4। अच्छा डिनोमिनेटर में आ जाओ, 2 cos square pi upon 8, इसको देखो, ठीक है ना। और यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला लगने वाला है, यानी 1 plus cos 2 times of the angle, यानी यहाँ पर भी पाई अपॉन 4 आ जाएगा, पाई अपॉन 8 का डबल। अच्छा साइन पाई अपॉन 4 की वैल्यू तो पता हो गई आपको, और कॉस पाई अपॉन 4 की वैल्यू भी पता ही होती है हम लोगों को। यहाँ पर जैसे ही फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे आप लोग एलसीएम लेकर, देखो ऐसा आपको मिलेगा, और ऐसा किसी भी ऑप्शन में मुझे तो नहीं दिख रहा। तो हम क्या करने वाले हैं बच्चों, हम यहाँ पर रैशनलाइज करने वाले हैं। जैसे ही हम ये काम करेंगे, न्यूमरेटर देखो ध्यान से और डिनोमिनेटर देखो ध्यान से, a plus b a minus b का फॉर्मूला देखो इन दोनों में अप्लाई किया है मैंने, ठीक है। तो यहां से ये फाइनली मिला √2 माइनस 1, ये आपका आंसर हो गया। √2 माइनस 1 कौन से ऑप्शन में है बच्चों, थर्ड ऑप्शन में एक बार चेक करो, यहां देखो, ठीक है। तो क्वेश्चन 3 का ऑप्शन 3 सही हो गया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। तो ये रहा जी क्वेश्चन 4 आपके सामने। यहां पर क्या बोला हुआ है, साइन ऑफ ए की वैल्यू बताओ अगर ए का मतलब 765 डिग्रीज हो। भाई सुनना ध्यान से, यहां पर हम इसको लिखेंगे साइन 765, ठीक है। अच्छा इसे क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, 4 इंटू 180, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ 720 प्लस में 45। एक बार चेक करिए आप लोग, ऐसा लिखना कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा सुनो, अब यहाँ पर साइन 4 पाई प्लस थीटा, देखो 4 180 मतलब पाई, तो 4 पाई प्लस थीटा, अगर आपका मन करे ऐसे राउंड लेने का तो राउंड ले सकते हो, लेकिन राउंड नहीं लेना चाहिए। क्यों? देखो 4 पाई प्लस थीटा, देखो 4 पाई या 2 पाई या 3 पाई कुछ भी हो, देखो हमेशा क्या होता है ना, यहाँ पर ऑड मल्टीपल आते हैं पाई के। देखो पाई आएगा, 3 पाई आएगा, 5 पाई आएगा एंड सो ऑन। और यहाँ पर हमेशा क्या आएगा बच्चों, यहाँ पर हमेशा क्या आएगा, या तो 0 पाई है ना, 0 पाई या 2 पाई या 4 पाई या 6 पाई या 8 पाई, लिखते रहो देखते रहो, ठीक है। तो फिलहाल ये 4 पाई प्लस थीटा वाला केस था, यानी यहां पर आएगा प्लस थीटा, यानी first quadrant in which sine function की वैल्यू पॉजिटिव होती है, तो साइन 45 यानी 1/√2। So that is the answer of this question. अब 1/√2 मुझे फोर्थ ऑप्शन में दिख रहा है, यानी ये रहा जी आपका सही आंसर।
ठीक है बच्चों, क्वेश्चन 4 भी गया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन 5 में आप लोगों से टेंजेंट ऑफ 44 पाई अपॉन 3 इसकी वैल्यू पूछी गई है। कैसे करें बच्चों? तो यहां पर ना ये एंगल 44 पाई अपॉन 3 है ना बच्चों, इस एंगल को तुम्हें ब्रेक करने के बारे में सोचना पड़ेगा, किस तरीके से आप इसे लिखेंगे। ध्यान से देखना, 15 पाई माइनस पाई बाई 3 मैं ऐसे लिख रहा हूं। अगर आप लोग यहां पर एलसीएम लेंगे, अगर आप लोग यहां पर एलसीएम लेंगे तो वही मिल जाएगा जो पहले मिला हुआ है, यानी 44 पाई अपॉन 3। लेकिन ऐसा हम करेंगे थोड़ी ना, यानी एलसीएम थोड़ी ना लेंगे। अगर यही करना होता तो करते क्यों। ठीक है, फिलहाल मैंने लिखा टेंजेंट ऑफ पाई बाई 3। अब ये 15 पाई, अब देखो 15 टाइम्स यहां पर राउंड राउंड करोगे ना तो गिर जाओगे, है ना। मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था, यहां पर हमेशा ऑड मल्टीपल ऑफ पाई और यहां पर हमेशा इवन मल्टीपल ऑफ पाई आता है। तो ये 15 पाई कहां पर आएगा बच्चों? ये यहां पर आएगा, और इसमें से माइनस थीटा हुआ, मतलब पीछे की तरफ, यानी सेकंड क्वाड्रेंट, जिसमें टेन फंक्शन क्या होता है बच्चों? तो नेगेटिव होता है। तो बस यहां पर माइनस लगा दो। टेन पाई बाय 3 की वैल्यू क्या होती है? तो √3, समझे? बाहर तो माइनस है ही। ये आपका फाइनली आंसर आ गया। और यहाँ पर ऑप्शन 1 को चेक कर सकते हैं आप लोग, ऑप्शन 1 में यही दिया हुआ है। ठीक है बच्चों, तो आगे बढ़ें अगले क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ चलते हैं। तो ये रहा जी क्वेश्चन 6 आपके सामने आ चुका है। यहां पर करना क्या है हमें, in the following what is the value of k, यानी ये जो एक्सप्रेशन आपको दिख रहा है यहाँ पर k की वैल्यू क्या होगी हमें ये बताना है। भाई एक काम करना, सबसे पहले ना इसको सिंप्लीफाई कर लो, क्योंकि k basically आपके RHS में प्रेजेंट है, तो मैं LHS को सिंप्लीफाई करने वाला हूं। चलिए काम शुरू करते हैं। क्या करोगे यहाँ पर, LCM ही ले सकते हो और कुछ तो होगा नहीं। ठीक है, जैसे ही आप LCM लेंगे cos x minus sin x और यहां से cos x minus sin x, यानी इसका हो जाएगा होल स्क्वायर, यानी cos x minus sin x का होल स्क्वायर। क्लियर है बच्चों? Plus cos x plus sin x का होल स्क्वायर, यानी यहां पर लिखो cos x plus sin x का होल स्क्वायर, और इस पूरे के डिनोमिनेटर में क्या आएगा बच्चों, इस पूरे के डिनोमिनेटर में आएगा cos x plus sin x into cos x minus sin x। मतलब क्या हुआ, cos square x minus sin square x, ऐसा आएगा, cos square x minus sin square x। ठीक है बच्चों, ध्यान से देख लेना, मैं यहाँ पर डिफरेंट कलर में लिख रहा हूं, मतलब ये कंटिन्यूएशन में है, ये पूरा न्यूमरेटर में आप ध्यान रखना, डिनोमिनेटर में भी ध्यान रखना। न्यूमरेटर में जैसे ही होल स्क्वायर खोलेंगे ना, तो यहाँ पर a minus B का होल स्क्वायर और यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर। जैसे ही आप होल स्क्वायर खोलेंगे, यहां से cos square x plus sin square x बचेगा, यहां से भी यही बचेगा, उसका 2 टाइम्स कर दो, समझे। यहां से 2 sin x cos x आएगा और यहां से प्लस 2 sin x cos x आएगा, वो कैंसिल हो जाएंगे बच्चों। अच्छा, डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, cos square a minus sin square a मतलब cos 2a होता है। मीनवाइल न्यूमरेटर में आपको मिलेगा 2 इंटू 1 और यहाँ पर ये cos 2a तो प्रेजेंट ही है। इनफैक्ट यहाँ पर a की जगह हमें x लिखना पड़ेगा ना बच्चों, क्वेश्चन में जो एंगल है उसके हिसाब से चलना चाहिए ना, तो यहाँ पर cos 2x हो जाएगा। तो फाइनली ये बनेगा 2 टाइम्स सीकेंट 2x, ठीक है। अब इस चीज को हम कंपेयर करने वाले हैं अपने क्वेश्चन में गिवन इस रिजल्ट के साथ जो कि यहाँ प्रेजेंट है। दोनों को जैसे ही कंपेयर करोगे ना, ऑन कंपेयरिंग, जैसे ही कंपेयर करोगे तो आपको k की वैल्यू मिल जाएगी बड़े आराम से। सो k की वैल्यू 2 हो जाएगी। अब k की वैल्यू 2 मुझे थर्ड ऑप्शन में दिख रही है, आप भी चेक कर लो, यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है बच्चों। अब ये भी हुआ, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। ये रहा जी क्वेश्चन 7 आपके सामने आ चुका है। यहां पर क्या करना है आपको, what is the value of k in the following. K देखो यहां बैठा हुआ है, ठीक है। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, अगेन इसको हम लेके चलेंगे, ठीक है बच्चों। तो न्यूमरेटर में क्या करने वाला हूं ध्यान से देखना बच्चों, 1 plus cos theta plus sine theta, ठीक है, और इसे मैं रखूंगा ब्रैकेट में। अच्छा, डिनोमिनेटर में सिमिलरली 1 माइनस कॉस थीटा, इसे ब्रैकेट में, प्लस में साइन थीटा। देखो ब्रैकेट लगाने से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, है ना, बिल्कुल नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बच्चों। अच्छा, 1 plus cos theta basically we can write 2 cos square theta by 2, समझे। अच्छा, साइन थीटा को हम लिख सकते हैं 2 sine theta by 2 into cos theta by 2, ठीक है बच्चों। सिमिलरली डिनोमिनेटर में भी आ जाओ, तो यहां पर ये बनेगा 2 sine square theta by 2 और यहां पर ये 2 साइन थीटा बाय 2 और ये कॉस थीटा बाय 2, ठीक है बच्चों। अब पूरे में से कुछ तो कॉमन आ रहा होगा, ध्यान से देखो, न्यूमरेटर में 2 cos theta by 2 common है, यहां बचेगा cos theta by 2 और फिर बचेगा साइन थीटा बाय 2। एक बार चेक कर लो बच्चों, ठीक है। अच्छा, डिनोमिनेटर में क्या होगा, that will be 2 sine theta by 2 and that will be sine theta by 2 plus में कॉस थीटा बाय 2, समझे। ये ब्रैकेट वालों पे फोकस रखना, ये कैंसिल हो रहे हैं बच्चों, ये ब्रैकेट वाला कैंसिल और ये ब्रैकेट वाला कैंसिल, बाहर ये 2 कैंसिल और ये वाला 2 भी कैंसिल। तो यहां से बचेगा क्या, यहां से बचेगा ऊपर कॉस और नीचे साइन, समझे, यानी कॉस थीटा बाय 2 ऊपर बचेगा और साइन थीटा बाय 2 ये नीचे बचेगा। मतलब ओवरऑल हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं कोटेंजेंट थीटा बाय 2, समझे। अब इस एंगल को देखना और इसे मुझे कंपेयर करना है इसके साथ, मतलब RHS में हमें क्या दिया हुआ था, हमें दिया हुआ था इन्होंने कोटेंजेंट थीटा बाय 2k। तो जैसे ही यहां पर आप इस चीज से कंपेयर करेंगे ना, यानी एंगल में थीटा बाय 2 और यहां एंगल में थीटा बाय 2k, समझे? तो यहां दोनों को जैसे ही आप कंपेयर करेंगे तो आपको k की वैल्यू बड़े आराम से मिल जाएगी, यानी k की वैल्यू 1 हो जाएगी। अब k की वैल्यू 1 कहां पर है, तो ऑप्शन 2 में एक बार चेक करिए बच्चों, ऑप्शन 2 में ऐसा ही लिखा हुआ है। ठीक है बच्चों, यानी ये क्वेश्चन भी हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। ये रहा जी क्वेश्चन 8 आपके सामने। यहां पर क्या बोला गया है, sin x minus cos x की वैल्यू बतानी है अगर x की वैल्यू 15 डिग्री हो तो। चलिए वैल्यू पुट करते हैं, यानी यहां पर मैं लिखूंगा x की जगह 15 और यहां पर भी x की जगह 15। अब इसकी वैल्यू मुझे बतानी है, ध्यान से सुनना मैं कैसे करने वाला हूं। sin 15 को तो ऐसे ही रखो, ठीक है, cos 15 में इसे 90 माइनस 75 ऐसे लिख दो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को, लिख सकते हैं ना, 15 डिग्री को ऐसे लिख सकते हैं 90 माइनस 75, ठीक है बच्चों। और ऐसा लिखने से होगा ये कि यहां पर cos 90 minus theta वाला फॉर्मूला यानी sin theta ऐसे होता है ना, ये लग जाएगा। अब यहां पर sin c minus sin d वाला फॉर्मूला यानी 2 cos c plus d by 2, ये रहा c plus d by 2 और फिर sin c minus d by 2, यानी देखो इस तरीके से। तो ये बनेगा 2 cos, ऊपर बनेगा क्या, ऊपर बनेगा 90 अपॉन 2 है ना, ऊपर 90 नीचे 2 बनेगा, यानी ये बनेगा 45 डिग्री। यहां पर क्या बनेगा, यहां पर बनेगा एंगल नेगेटिव, समझे, यानी क्या बनने वाला है माइनस का 30 डिग्री। चेक करिए, ऊपर बनेगा 60 माइनस का और नीचे 2, इस तरीके से आ जाएगा। साइन माइनस थीटा नेगेटिव का साइन थीटा होता है, माइनस बाहर आ जाएगा, यानी -2 cos 45 की वैल्यू ये रही, साइन 30 की वैल्यू ये रही। कुछ चीजें कैंसिल हो रही हैं, जो बचा वो आपका आंसर है। एक बार ऑप्शन में चेक करिए, यानी -1/√2 मुझे यहां पर सेकेंड ऑप्शन में दिखा। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ चलते हैं। तो ये रहा जी क्वेश्चन 9 आपके सामने। यहां पर क्या करना है, what is the value of k in the following। देखो k यहां पर RHS में प्रेजेंट है और यहां पर हमें इसको सिंप्लीफाई करते हुए कंपेयर करना पड़ेगा RHS के साथ, तब जाके k की वैल्यू मिलेगी। चलिए काम शुरू करते हैं। यहां पर आप ना 2 से डिवाइड और 2 से मल्टीप्लाई कर दो, लेकिन जब मल्टीप्लाई करोगे ध्यान से देखते रहना मैं किस तरीके से लिखूंगा यहाँ पर जो भी गिवन टर्म्स हैं। ठीक है, ये साइन 80 वाले को ब्रैकेट से बाहर रखा मैंने, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो ब्रैकेट में है ना, इसमें देखो फॉर्मूला क्या लगेगा, 1/2 तो बाहर है ही, यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा cos a minus b यानी 40 माइनस 20, समझे, minus cos a plus b यानी 20 प्लस 40 या 40 प्लस 20 एक ही बात है, ये हो जाएगा cos 60। और बाहर क्या प्रेजेंट है आपका, देखो बाहर ये प्रेजेंट ऑलरेडी है। ठीक है बच्चों, अब sin 80 को अंदर भेजो भैया, तो sin 80 को अंदर भेजोगे, ये 1/2 पहले से ही है। यहाँ पर क्या बनेगा, ये है आपका sin 80 और ये आपका cos 20, माइनस cos 60 की वैल्यू 1/2 होती है और इसके साथ में मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा sin 80 degree. Bracket close करो। अब देखना यहां पर मैं ब्रैकेट के अंदर अगर एलसीएम लूंगा ना तो क्या होने वाला है, तो ये बनेगा 2 sin 80 into cos 20 minus sin 80 और पूरे के नीचे 2 आ जाएगा। इतना क्लियर सभी को? ठीक है, ये 1/2 बाहर है ना तो ये 1/4 हो जाएगा। और यहाँ न्यूमरेटर में पहले वाले टर्म में अगर आप देखेंगे तो अगेन फॉर्मूला लगने वाला है, तो ये क्या बनने वाला है बच्चों आपके लिए, ये बनने वाला है sin 80 प्लस 20, यानी देखो इस तरीके से, और प्लस sin 80 minus 20, यानी देखो इस तरीके से, और ये पहले से sin 80 वाला तो प्रेजेंट है ही। ठीक है, डिनोमिनेटर में जो 2 था वो बाहर 1/2 के साथ मिलकर 4 बना चुका है, मतलब ऐसे लिखो। ठीक है, आप सुनना ध्यान से, यहां पर ये जो sin 100 है ना, इसे मैं क्या लिखने वाला हूं, can we write it as 180 minus 80, तो sin pi minus theta क्या हो जाएगा, तो sin theta. जैसे आप ये चीज लिखेंगे ना तो यहां पर देखना ध्यान से मैं क्या करने वाला हूं, देखो ये वाला sin 80 लिखोगे और ये माइनस sin 80 पहले ही प्रेजेंट है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, यानी यहां से सिर्फ sin 60 बचेगा, बाहर 1/4 वेट कर रहा है, sin 60 की वैल्यू ये होती है, मतलब ये आपको देगा √3/8। अब √3/8 को आप कंपेयर करेंगे देखो इसके साथ, तो जैसे ही आप कंपैरिजन करेंगे ना, यहाँ पर √3/8, वहां √3/k, तो यहां से k की वैल्यू आपको 8 मिल जाएगी। K की वैल्यू 8 होने का मतलब सेकंड ऑप्शन एक बार आप चेक करो, सेकंड ऑप्शन में यही आपको दिख रहा होगा, समझे, यानी क्वेश्चन 9 का सेकंड ऑप्शन सही हो गया। ठीक है बच्चों, तो बस बच्चों इसी के साथ हम लोग आज का टेस्ट तो वाइंड अप करेंगे। अब हम लोग अगले लेक्चर में मिलेंगे जहां हम लोग अगले चैप्टर का टेस्ट डिस्कस करेंगे। ठीक है बच्चों, मीनवाइल ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके पूरे कैलकुलस का बेस फाउंडेशन करता है ये चैप्टर बच्चों। Calculus which will begin in class 11th in chapter number 13 limits and derivative, और 12th में तो ये पूरा छाया ही रहेगा, समझे। एनीवे, अब इससे पहले कि आज का सेशन मैं वाइंड अप कर दूं, चलिए आपको मैं अपनी मैथमेटिशिया बुक्स से इंट्रोड्यूस करवा देता हूं। सो here we go. ये रही हमारी मैथ मिशन बुक। यहाँ पर आप लोगों को क्या क्या कंटेंट मिलने वाला है, हमारी इस बुक में क्या क्या कंटेंट गिवन है, हर चैप्टर के ऊपर 100 से ज्यादा एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, असर्शन रीजनिंग क्वेश्चन मिलेंगे जो कि एक्स्ट्रा है, वो अब आपको नहीं करना है, समझे। ऑफिशियल सैंपल क्वेश्चन पेपर आने के बाद हमको पता चल गया कि असर्शन एंड रीजनिंग के क्वेश्चन आपको नहीं करने। फिर क्या है हमारी बुक में, इसके बाद केस स्टडी क्वेश्चंस गिवन है और हर क्वेश्चन के आपको सॉल्यूशन मिलने वाले हैं बच्चों। मोर ओवर हर यूनिट के लिए मैंने सीबीएसई के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी आपके लिए प्रेजेंट किया हुआ है। मोर ओवर हर यूनिट के लिए आपको एक एक सेल्फ इवेल्युएशन टेस्ट यानी मैथ वैरियर्स टेस्ट मिलेगा, जिसमें से एक टेस्ट का डिस्कशन मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी कर चुका हूं, रिलेशन एंड फंक्शन यानी पहले यूनिट का, जिसमें चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 इंक्लूडेड होता है। अपार्ट फ्रॉम that मैं टेस्ट की बात कर रहा था, तो हमारे इस बुक में बेसिकली आपको रिवीजन टेस्ट भी मिलेगा। अगर आप लोग चाहते हैं तो इस बुक को अपनी प्रिपरेशन के लिए परचेज कर सकते हैं। How to purchase this book, check the details given in the description box of this video. ठीक है बच्चों, आप चलते हैं जरा आप लोगों को अपनी और भी क्लास 11th and 12th की जो बुक्स हैं उनसे अवेयर करा देते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए जरा यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं बच्चों, ये रही हमारी क्लास 11th की मैथमेटिशिया बुक, यानी यहाँ पर दो बुक्स आपको दिख रही हैं। इस वाली बुक में क्या है, यहाँ पर हर चैप्टर के लिए आपको थ्योरी यानी कंसेप्ट, हर चैप्टर के लिए एग्जाम्पल्स, हर चैप्टर के लिए एक्सरसाइजेज, एक्सरसाइज के हर क्वेश्चन का आंसर और हर चैप्टर के ऊपर एक टेस्ट फॉर सेल्फ इवेल्युएशन। ठीक है, और इसमें क्या होगा, एक्सरसाइज के हर क्वेश्चन का डिटेल्ड सॉल्यूशन, समझे। यहाँ पर आपको एक फ्री पीडीएफ चैप्टर भी मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इस लिंक को अपने ब्राउजर में डाल सकते हो या फिर इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आपको फ्री पीडीएफ चैप्टर मिल जाएगा बच्चों। अच्छा, क्लास 12th की मैथमेटिशिया बुक, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बच्चों, ये बुक 13th revised edition में है और ये बुक आपके board exams as well as entrance exam दोनों टाइप की प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। This book is written for the academic session 21 to 22 as per the competency based education. That's why it includes case study questions also. Moreover, this book also has been given with the detailed solution for each exercises question of each and every chapter. क्या यहाँ पर भी फ्री चैप्टर्स हैं? बिल्कुल, यहाँ पर तो दो दो चैप्टर्स आपको फ्री मिलने वाले हैं, यानी chapter 3 of your NCERT matrix वाला टॉपिक देख लो यहाँ पर, और चैप्टर 7 ऑफ your NCERT यानी इंटीग्रेशन वाला चैप्टर। ठीक है, और ये लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने डाल के दिए हुए हैं। ठीक है बच्चों, अब मैं जरा आपको कुछ और पब्लिकेशन भी दिखा दूं अपनी। तो ये रही हमारी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम की सॉल्यूशंस बुक, मतलब क्लास 12th के लिए, और ये क्लास 11th के लिए। ठीक है, ये हमारी ऑब्जेक्टिव मैथमेटिशिया बुक है क्लास 12th के लिए। और क्या है हमारे पास, ये हमारा सीबीएसई का चैप्टर वाइज पीवाईक्यू वाला बुक है, ये वाला, समझे। और ये क्या है, ये सीबीएसई के प्रीवियस ईयर के सॉल्व्ड पेपर वाली बुक है, लेकिन इसमें latest pattern based sample question paper भी ऐड किए जाते हैं। अगर आप लोग अपनी बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो बुक्स ऑर्डर करने के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, आप लोगों को सारी डिटेल प्रोवाइड कर दी जाएंगी along with the price description. अब आगे बढ़ते हैं जरा और यहाँ पर इसे प्यारे से क्वेश्चन का आंसर करते हैं। इसका आंसर क्या होने वाला है, सब्सक्राइब तो कर लिया है ना? हाँ जी, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सब्सक्राइब तो कर लिया है ना? ना जी, ना जी क्यों? इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। और फिर इस वीडियो को लाइक करने के बाद इस वीडियो को अपने सभी क्लासमेट्स के साथ भी शेयर कर देना। ठीक है बच्चों, तो चलिए बच्चों, इसी के साथ I am going to Wind up the session for now. This is O.P Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours, that is Mathematicia by O.P Gupta. Signing off for the day. Let's meet in the next class. Till then, be good, take care, all the best. Thank you.